प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार। मैं prabhudayalhans प्रवक्ता हिंदी hindi ki duniya में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। फर्स्ट टर्म की परीक्षाएं समाप्त हो चुकी हैं, उनका परिणाम आ चुका है। अब हम आज इस वीडियो के माध्यम से सेकंड टर्म के हिंदी के पाठ्यक्रम को आपके सम्मुख प्रस्तुत करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि सेकंड टर्म में कौन-कौन से पाठ, कौन-कौन सी कविताएं शा, शामिल की गई हैं। तो आइए इसे जान लेते हैं सर्वप्रथम। तो जो चीज़ें पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग एक से ली गई हैं, तो गद्य खंड देखें। गद्य खंड में पहला पाठ है जाबिर हुसैन सांवले सपनों की याद। ये पाठ सेकंड टर्म में सम्मिलित किया गया है। गद्य खंड से ही दूसरा पाठ है हरिशंकर परसाई जी का प्रेमचंद के फटे जूते। तो क्षितिज भाग एक के गद्य खंड में से दो पाठ इसमें सम्मिलित किए गए हैं, एक सांवले सपनों की याद और दूसरा प्रेमचंद के फटे जूते। काव्यखंड में देखते हैं, दो कविताएं काव्यखंड में हैं। पहली है माखनलाल चतुर्वेदी जी द्वारा रचित कैदी और कोकिला। दूसरी है राजेश जोशी जी द्वारा रचित बच्चे काम पर जा रहे हैं। तो क्षितिज भाग दो में जो दो खंड हैं हमारे, गद्य खंड और काव्य खंड, दोनों में से दो दो पाठ और दो दो कविताएं ली गई हैं। गद्य खंड में सांवले सपनों की याद, प्रेमचंद के फटे जूते। काव्य खंड में कैदी और कोकिला और बच्चे काम पर जा रहे हैं, ये दो कविताएं हैं। इसके साथ ही जो हमारी पुस्तक है कृतिका भाग एक, कृतिका भाग एक में से तीन पाठ लिए गए हैं। मृदुला गर्ग का मेरे संग की औरतें, विद्यासागर नौटियाल जी का माटी वाली, जगदीश चंद्र माथुर जी का रीढ़ की हड्डी। तो इस तरह से चार और तीन सात पाठ आपके इस पाठ्यक्रम में सम्मिलित किए गए हैं। तो ये तो रहा हमारा पाठ्यक्रम, सात पाठ हैं कुल मिलाकर के। व्याकरण का कोई टॉपिक इसमें नहीं दिया गया है। तो अब हम जान लेते हैं कि जो प्रश्न पत्र आएगा वो क्या पहले टर्म की परीक्षाएं जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप हुई थी उसी तरह से आएगा, एमसीक्यूज आएंगे या कैसे आएगा? तो ये बात अपने दिमाग में स्पष्ट कर लें कि पहला जो टर्म हुआ उसमें एमसीक्यूज आए थे, लेकिन दूसरे टर्म की परीक्षाएं ऐसी नहीं होंगी। तो कैसी होंगी परीक्षाएं, आइए जान लेते हैं। प्रश्न पत्र का जो प्रारूप है उसे हम एक बार देख लेते हैं, किस किस तरह के प्रश्न कितने कितने अंकों के आएंगे, आइए देखते हैं। तो आइए देख लेते हैं हिंदी पाठ्यक्रम ए कोड संख्या जीरो जीरो दो, कक्षा नौवीं, और ये विभाजन सत्र है, भार विभाजन जो है सत्र दूसरा। तो ये देखिए, यहाँ हम देखेंगे कुल भार। तो कुल भार में बीस, बीस और दस, बीस नंबर की पुस्तकें, बीस नंबर का आपका एक तरह से हम कहें क्रिएटिव राइटिंग से संबंधित है, और दस नंबर का है आपका आंतरिक मूल्यांकन। तो पहला जो खंड है बीस नंबर में क्या क्या आएगा, उसमें हम देखते हैं पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग एक व पूरक पाठ्यपुस्तक कृतिका भाग एक में से ये बीस नंबर की सामग्री आनी है। तो क्षितिज भाग एक के गद्य खंड में क्षितिज से निर्धारित पाठों के आधार पर विषय वस्तु का ज्ञान, बोध, अभिव्यक्ति आदि पर चार प्रश्न पूछे जाएंगे। जो क्षितिज भाग एक है उसका गद्य खंड, उसमें दो पाठ हैं, उन दोनों पाठों में से चार प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आमतौर पे समझ सकते हैं हम, एक पाठ में से दो प्रश्न आएंगे, तो दो पाठ हैं, इस तरह से चार प्रश्न आएंगे दो दो नंबर के, और इस तरह से गद्य खंड आपका आठ अंकों का होगा। ऐसे ही काव्यखंड, काव्यखंड में दो कविताएं हैं आपकी। तो क्षितिज से निर्धारित कविताओं के आधार पर विद्यार्थियों का काव्य बोध परखने हेतु तीन प्रश्न पूछे जाएंगे। दो दो अंकों के तीन प्रश्न हैं, अर्थात छह अंक आपके काव्यखंड में से और आठ अंक आपके गद्य खंड में से पूछे जाएंगे प्रश्नों के रूप में। अगला जो है वो पूरक पुस्तक कृतिका भाग एक में कृतिका के निर्धारित पाठों पर आधारित दो प्रश्न पूछे जाएंगे। तीन तीन अंकों के ये दो प्रश्न हैं, मतलब छह अंकों की आपकी कृतिका होगी। कृतिका में तीन पाठ हैं, उनमें से कोई दो प्रश्न पूछे जाएंगे।
लेखन जो दूसरा हिस्सा है इस प्रारूप का, विभिन्न विषयों और संदर्भों पर विद्यार्थियों के तर्क संगत विचार प्रकट करने की क्षमता को परखने के लिए संकेत बिंदुओं पर आधारित समसामयिक एवं व्यवहारिक जीवन से जुड़े हुए विषयों में से किन्हीं तीन विषयों में से एक विषय पर लगभग डेढ़ सौ शब्दों में अनुच्छेद लिखा जाएगा। अब आप ये देखिए, विषय कोई भी हो सकता है, कोई भी संदर्भ हो सकता है, लेकिन विद्यार्थी उस विषय के संबंध में अपने किस तरह के विचार प्रकट करता है, ये क्षमता परखनी है। और इस क्षमता को परखने के लिए डेढ़ सौ शब्दों में एक छोटा सा आलेख लिखना होगा। ये आपका पाँच अंकों का होगा। अब इसके बाद है अभिव्यक्ति की क्षमता पर केंद्रित औपचारिकता, औपचारिक तथा अनौपचारिक विषयों में से 120 शब्दों में किसी एक विषय पर पत्र। अब इसमें आपकी देखनी है अभिव्यक्ति क्षमता, तो औपचारिक और अनौपचारिक कोई भी विषय हो सकता है। 120 शब्दों में दिए गए विषयों में से किसी एक विषय को चुनकर उस पे आपको एक पत्र लिखना होगा और ये पत्र होगा आपका पाँच अंकों का। तो पाँच अंकों का तो एक आलेख और पाँच अंकों का एक पत्र। किन्हीं दो स्थितियों पर लगभग 40 शब्दों के दो संवाद लेखन, आ, ये ढाई ढाई अंकों के होंगे दोनों, विकल्प सहित, इनमें विकल्प भी होगा। तो इस को आप समझिए, आपको विषय दिए जाएंगे, उनमें से मान लीजिए तीन विषय दे दिए, उनमें से आपको दो करने हैं। उन दो में आपको क्या करना है, संवाद लिखने हैं। ढाई ढाई अंकों के वो होंगे, प्रत्येक प्रश्न ढाई अंक का होगा और इस तरह से संवाद लेखन आपका पाँच अंक का होगा। इसके बाद लघु कथा लेखन 120 शब्दों में, ये भी विकल्प सहित है। कोई दो विषय दिए जाएंगे, उनमें से किसी एक पर आपको एक लघु कथा लिखनी है और ये आपका पाँच अंकों का होगा। तो ये जो लेखन संबंधी जो अभी ये चार खंड हम आपको दिखा रहे हैं, पाँच पाँच अंकों के ये चार भाग हैं।
पहला जो भाग है पाँच अंकों का, उसमें आपको एक आलेख लिखना है। समसामयिक विषय होंगे, व्यवहारिक विषय होंगे, उनमें से किन्हीं तीन विषयों को दिया जाएगा और आपको उनमें से एक चुनना है। डेढ़ सौ शब्दों में आपको अपनी बात कहनी है। एक पत्र लिखना है आपको, विषय दिए होंगे, औपचारिक अनौपचारिक विषय, उनमें से किसी एक विषय पर पाँच अंकों का पत्र लिखना है। फिर दो संवाद लिखने हैं दो स्थितियों पर, और प्रत्येक स्थिति पर जो आप संवाद लिखेंगे वो ढाई अंकों का होगा। इस तरह से पाँच अंकों के दो संवाद लेखन आपको करने हैं। फिर लघु कथा लिखनी है, दो लघु कथा या उससे ज़्यादा विषय आपको दिए जाएंगे, उनमें से किसी एक विषय को चुनकर आपको लघु कथा लिखनी है। तो ये हुआ आपका पाठ्यक्रम जो है उसमें से प्रश्न पत्र कैसे तैयार किया जाना है, वो चीज़ें हम आपको बता रहे थे। बीस अंकों में से जो चार प्रश्न हैं वो गद्य खंड में, जो आठ अंकों के होंगे, दो दो अंकों के हैं। काव्य खंड में से तीन प्रश्न हैं दो दो अंकों के, और कृतिका में से दो प्रश्न हैं तीन तीन अंकों के। तो कुल मिलाकर के ये जो आपका प्रश्न पत्र प्रारूप बनता है, एक तो ये बात आपको स्पष्ट हो जानी चाहिए कि एमसीक्यूज नहीं आने हैं, बहुविकल्पीय प्रश्न नहीं आने हैं, आपको लिखना है। गद्य खंड के दो पाठ, काव्य खंड की दो कविताएं और कृतिका के तीन पाठ। इस तरह से इन सात पाठों में से आपको बीस अंकों का, बीस अंकों की जो सामग्री है वो तैयार करके देनी है, जिसमें चार, तीन, सात और दो, नौ प्रश्न आएंगे। बीस अंकों के नौ प्रश्न आएंगे जो आपकी क्षितिज भाग एक और कृतिका भाग एक में से पूछे जाएंगे। और जो राइटिंग स्किल आपकी जानने के लिए, जो लेखन कौशल जानने के लिए जो भाग रखा गया है बीस अंकों का, उसमें आपसे एक आलेख लिखवाया जाएगा डेढ़ सौ अंकों का पाँच नंबर का, एक पत्र लिखवाया जाएगा एक सौ बीस अंकों शब्दों का पाँच अंकों का, और दो संवाद लेखन के लिए ढाई ढाई अंकों के पाँच अंकों के हैं कुल मिलाकर के, और एक लघु कथा लिखवाई जाएगी एक सौ बीस अंकों की, और ये भी पाँच अंकों की होगी। तो ये चालीस अंकों का हो गया। दस अंकों का होगा आपका आंतरिक मूल्यांकन, जिसमें सामयिक अंक आकलन, बहुविध आकलन, पोर्टफोलियो, श्रवण एवं वाचन। ये तीन नंबर का सामयिक आकलन, बहुविध आकलन दो अंकों का, पोर्टफोलियो दो अंकों का, श्रवण एवं वाचन तीन अंकों का। इस तरह से ये दस अंकों का आपका आंतरिक मूल्यांकन होगा और कुल मिलाकर के पचास अंकों की आपकी परीक्षा हो जाएगी। चालीस अंकों का आपको लिख करके देना होगा, दस अंक आपके अध्यापक आपको जांचते हुए आपको प्रदान करेंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज हम पाठ्यक्रम के बारे में बात कर रहे थे। आपको पाठ्यक्रम भी समझ में आ गया होगा और प्रश्न पत्र किस तरह से आना है ये भी समझ में आ गया होगा। तो आज इतना ही। मैं उम्मीद करूंगा कि आप अच्छे से समझ गए होंगे। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि अन्य विद्यार्थी भी इससे लाभ ले सकें। तो जल्दी ही फिर मिलते हैं। नमस्कार।